Welcome back to Malviya CAD solution. तो आज हम यहाँ पर एडजस्टिंग knurling tool का असेंबली क्रिएट करने वाले हैं। इसके सारे पार्ट हम एक एक करके असेंबल करेंगे, तो आप वीडियो पर एंड तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमें न्यू में जाना है। न्यू में जाने के बाद यहाँ पर असेंबली को सिलेक्ट करना है, फिर ओके करना है। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से आपके सामने इंटरफेस दिखेगा आपको। फिर यहाँ पर फाइल आपको कौन सी इंसर्ट करनी है इसके बारे में पूछ रहा है। तो हमारा जो फोल्डर था उसे हम ओपन करेंगे। फिर यहाँ पर सबसे पहले ये वाला फर्स्ट पार्ट इंसर्ट करेंगे। ओपन करना है हमें यहाँ पे ये फर्स्ट वाला पार्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे आई वाले बटन में जाना है और यहाँ पर ओरिजिन पॉइंट आपको ऑन कर देना है। तो फिर यहाँ पर देखिए ओरिजिन पॉइंट आपको यहाँ दिखने लगेगा। इस ओरिजिन पॉइंट को इसके ओरिजिन पॉइंट के साथ मिला देना है आपको। इस तरह से क्लिक कर देना है यहाँ पर और ये दोनों ओरिजिन पॉइंट कोइंसिडेंट रिलेशन में सेट हो जाएंगे। यहाँ पर इसका बैकग्राउंड हम प्लेन वाइट कर देते हैं। अब फिर से आपको क्या करना है, यहाँ पर इंसर्ट कंपोनेंट इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद आपको सेकंड वाला पार्ट इंसर्ट करना है। तो यहाँ पर पार्ट 2 को हम ओपन करेंगे। यहाँ पर इस तरह से हमें सेट कर देना है। अब यहाँ पर मेट में जाना है। मेट में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो स्लाइड हमने डिजाइन की है तो इस यहाँ पे देखिए मेन स्लाइड है, इसके इस पॉइंट को या अंदर वाले पॉइंट को सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर इस वाले अंदर वाले पॉइंट को सिलेक्ट करते हैं, अंदर वाली जो एज है इसे सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर इसके साथ मैच करना है जो हमारी ये जॉ है, प्लेन जॉ, इसे इस तरह से इस लाइन को सिलेक्ट कर देना है। तो देखिए इन दोनों का मेट हो जाएगा और फिर ओके करना है। कोइंसिडेंट रिलेशन इसका सेट हो जाएगा। अभी यहाँ पर देखिए इस तरह से ये इस तरह से सेट हमने किया है, बट हमें क्या करना पड़ेगा, इस लाइन को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, या फिर आप डायरेक्टली इस फेस को सिलेक्ट कर देते हैं हम और यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट कर देते हैं और फिर ओके कर देंगे। देखिए इस तरह से ये फर्स्ट जो था जो वो सेट हो गया है यहाँ पे। अब फिर ओके कर देंगे। अब फिर से इंसर्ट कंपोनेंट, फिर यहाँ पर पार्ट 3 इंसर्ट करना है हमें। यहाँ पर इसे हम रोटेट करेंगे। तो आपको क्या करना है, मूव कंपोनेंट और यहाँ पर रोटेट, तो इसे इस तरह से रोटेट कर देंगे। आपको इसकी बैक साइड ऊपर की साइड में सेट कर देनी है। और फिर से मेट, अब वही चीज़ हम इसमें भी अप्लाई करेंगे। इस लाइन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर स्लाइड की इस एज को सिलेक्ट करना है।
और फिर ओके करना है। और फिर से हमें यहाँ पर देखिए इस वाली फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। देखिए इस तरह से ये दोनों जॉ सीट सेट हो गए हैं। अब हम यहाँ पर स्क्रू इंसर्ट करेंगे। जो हमने स्क्रू पार्ट 4 क्रिएट किया था उसे ओपन करेंगे। इसे भी हम रोटेट करके वर्टिकल इसकी पोजीशन सेट कर देंगे हम और फिर ओके करेंगे। मेट में देखिए इस वाले होल को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर इसके डायमीटर को सिलेक्ट करना है और ये कोसेंट्रिक रिलेशन में सेट हो जाएगा। इस फेस को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर इस बॉटम वाली फेस को सिलेक्ट करना है, फिर ओके करना है। अब यहाँ पर इसके थ्रेड, हमें थ्रेड का मेट सेट करना है। तो आप मैकेनिकल मेट में जाएंगे, फिर यहाँ पर स्क्रू को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आउटर थ्रेड की फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर हम इसके इनर फेस की थ्रेड, जो थ्रेड है इनकी, इसकी इनर फेस को सिलेक्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसकी पोजीशन किस एंगल में है या किस डायरेक्शन में ये रोटेट होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए एरो आपको दिख रहा है। तो हमारे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग इसकी पोजीशन सही है, इसका डायरेक्शन इसी एंगल में रोटेट होने वाला है। अब हमें क्या करना है, इसके जो थ्रेड थे वो थ्रेड यहाँ पर अप्लाई करने हैं। इसकी पिच कौन सी थी, तो इसकी पिच हमने अप्लाई की थी 1.5 mm और फिर ओके करना है। देखिए स्क्रू रोटेट होने लगा है यहाँ पे, ये देखिए। अब यहाँ पर इंसर्ट कंपोनेंट में यहाँ पर इसका फिफ्थ पार्ट इंसर्ट करेंगे। इसकी पोजीशन भी हम सेट कर देंगे। अब यहाँ पर मेट में जाएंगे। मेट में जाने के बाद यहाँ पर स्क्रू के डायमीटर को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर इसके डायमीटर को सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। इसका कोइंसिडेंट रिलेशन सेट हो जाएगा। फिर यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर बॉटम वाले फेस को सिलेक्ट करना है।
और फिर ओके करना है। अब यहाँ पर इसका होल हम कोसेंट्रिक रिलेशन सेट करेंगे इस तरह से। देखिए तो देखिए ये इसका सेंटर सेट हो गया है इस होल का। अब ओके कर देना है। देखिए ये स्क्रू वर्क कर रहा है। इंसर्ट कंपोनेंट, अब यहाँ पर पार्ट 7 और पार्ट 8 इन दोनों को इंसर्ट करेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड। एक लेफ्ट साइड वाला है, एक राइट साइड वाला है। यहाँ पर इसे सेट कर देंगे। अब यहाँ पर मेट में जाना है। मेट में जाने के बाद यहाँ पर इस होल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इस होल को सिलेक्ट करना है, फिर ओके कर देना है। इसी तरह यहाँ पर इस होल को सिलेक्ट करना है और इस होल को सिलेक्ट करना है और ओके करना है। फिर यहाँ पर देखिए आपको एडवांस मेट में जाना है और यहाँ पर विड्थ में जाना है। इस फेस को सिलेक्ट करेंगे और इस फेस को सिलेक्ट करेंगे। ये नल टूल है, इन दोनों की फेस को सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे सेकंड में यहाँ पे इस वाली फेस को और इस वाली फेस को सिलेक्ट करना है, तो ये इसके मिडल में सेट हो जाएगा और फिर ओके करना है। फिर से एडवांस मेट और विड्थ, इसी तरह यहाँ पर भी इसे इसी तरह से सेट करना है और ओके कर देना है। तो देखिए इस तरह से ये नल टूल यहाँ पे सेट हो गए हैं। अब इसके अंदर जो पिन हमने क्रिएट की थी वो सेट करनी है, तो इंसर्ट कंपोनेंट में जाएंगे और यहाँ पर इस पिन को इंसर्ट करेंगे। रोटेट करना है इसे, मेट में जाना है, फिर यहाँ पर इस होल को सिलेक्ट करना है और इस पिन के डायमीटर को सिलेक्ट करना है और फिर ओके कर देना है। अब यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर इस कॉलर वाली फेस को सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। देखिए ये हमारा नल टूल यहाँ पे रोटेट होने लगा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इंसर्ट कंपोनेंट है, इसके ड्रॉप डाउन में जाना है और यहाँ पर कॉपी विथ मेट इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर कंपोनेंट कौन सा है, तो हमने ये पिन को सिलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पर जो प्रोसेस इसमें हमने अप्लाई की थी वही चीज़ इसमें भी अप्लाई करनी है। तो हमने सबसे पहले ये होल सिलेक्ट किया था, होल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। अगर आप इससे ज़्यादा ऐसी पिन और कहीं सेट करना चाहते हैं, जो आपका कंपोनेंट है उसके अकॉर्डिंग, आपके जो असेंबली है उसके अकॉर्डिंग आप ज़्यादा कंपोनेंट कहीं पे सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जैसे ही ओके करेंगे इसके बाद ये आगे और बताता रहेगा। तो हम यहाँ पर अभी क्लोज कर देते हैं क्योंकि हमारे दो ही पिन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर टूल बॉक्स में जाएंगे। टूल बॉक्स में जाने के बाद आपको अंसी इंच में जाना है। अंसी इंच में आपको सिलेक्ट करना है pin, all pin. All pin में यहाँ पर देखिए अनहार्डनेड, इस पिन को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। अब आपको यहाँ पर इसकी साइज अप्लाई करनी है 18 और इसकी लेंथ रखनी है 0.625 और फिर ओके कर देना है। देखिए यहाँ पर एक ही पिन चाहिए हमें, तो मेट में जाएंगे। मेट में जाने के बाद यहाँ पर देखिए इस वाले होल को सिलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर इस पिन को सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। अब फिर से एडवांस मेट में जाएंगे। एडवांस मेट में देखिए विड्थ, तो हमें विड्थ में क्या करना है, यहाँ पे विड्थ में देखिए इस पिन के दोनों जो पिन है इसकी दोनों फेस को सिलेक्ट करना है, first face and second face. और यहाँ पर देखिए डायरेक्टली इस डायमीटर को सिलेक्ट कर देना है, तो ये सेंटर में सेट हो जाएगी और फिर ओके कर देना है। अब फिर से यहाँ पे टूल बॉक्स में जाएंगे। अब इस बार आपको अनसी मैट्रिक में जाना है। अनसी मैट्रिक में जाएंगे, फिर यहाँ पर रिटेनिंग रिंग, फिर एक्सटर्नल और फिर यहाँ पर बेसिक। बेसिक में यहाँ पे लॉक, ये दो लॉक सर्कलिप हमें इंसर्ट करनी है। तो यहाँ पर इसकी साइज डायरेक्टली आपको 7 mm अप्लाई कर देनी है। यहाँ पर देखिए मल्टीपल साइज यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो हमें यहाँ पर हमारी रिक्वायरमेंट 7 mm है। 7 mm में देखिए यहाँ पे groove diameter 6.6, groove width 0.7, ring thickness 0.6। यहाँ पर इसके सारे डायमेंशन आपको शो होंगे। अब डायरेक्टली ओके कर देंगे। फिर यहाँ पर इसे भी इंसर्ट करेंगे। इस तरह से हमें दो रिंग यहाँ पे इंसर्ट करनी है। जो सर्कलिप है, दो सर्कलिप आपको इंसर्ट करनी है। मेट में जाना है। मेट में जाने के बाद यहाँ पर जो ग्रूव है इसके डायमीटर को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इसके लॉक को सिलेक्ट करना है। लॉक का जो आईडी है इसे सिलेक्ट करना है, फिर ओके कर देना है।
अब आपको यहाँ पे इस वाली फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इस लॉक की इस फेस को सिलेक्ट करना है, फिर ओके कर देना है। देखिए यहाँ पर ये सेट हो गया है। फिर से यहाँ पर इस डायमीटर को सिलेक्ट करेंगे और फिर इस रिंग को सिलेक्ट करेंगे, इसके होल को सिलेक्ट करेंगे और फिर ओके कर देंगे। अब इसी तरह से इसकी फेस को भी हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे इस तरह से और फिर यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करेंगे और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से ये दोनों क्लिप जो लॉक है यहाँ पर सेट हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इंसर्ट कंपोनेंट में जाना है। जो लास्ट वाला पार्ट है उसे इंसर्ट कर देना है, स्प्रिंग, इसे ओपन करना है। देखिए यहाँ पर स्प्रिंग को हमने इंसर्ट कर दिया है, यहाँ पे ओपन कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर स्प्रिंग को यहाँ पे देखिए इसके जो भी हमने फीचर्स अप्लाई किए थे वहाँ पर देखिए जो लाइन हमने वर्टिकल लाइन यहाँ पे स्केच की थी उसे शो कर देना है। अब यहाँ पर आई बटन में जाना है और यहाँ पर इसके टेम्पररी एक्सिस ऑन कर देने हैं। तो हमें यहाँ पर जो स्क्रू है उसका एक्सिस हमने देखना है, उसका जो एक्सिस लाइन है उसे यहाँ पर सेट करना है। तो मेट में जाएंगे, मेट में जाने के बाद यहाँ पर इस लाइन को सिलेक्ट करना है, एक्सिस लाइन को, और फिर यहाँ पर जो ये लाइन है इसे सिलेक्ट करना है और फिर कोसेंट्रिक रिलेशन इसका सेट हो जाएगा। अब ओके करना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस वाले जो पार्ट है, ये पार्ट है, इसे एडिट करना है। एडिट में जाएंगे, एडिट पार्ट, पहले सेव कर लेते हैं इसे। तो यहाँ पर हम असेंबली knurling tool इस नाम से हम सेव कर देते हैं, क्योंकि आप सेव नहीं करेंगे तब तक कोई भी पार्ट यहाँ पर एडिट नहीं होगा, इसलिए सबसे पहले आपको सेव करना जरूरी है। अब इस लाइन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर एडिट स्केच, इस तरह से एडिट स्केच करेंगे। अब हमें देखिए इस नीचे वाली फेस के साथ इसे सेट करना है, तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर मेक कोइंसिडेंट, इसका रिलेशन कोइंसिडेंट कर देंगे और फिर ओके कर देंगे। अब फिर से यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करेंगे, इसका भी कोइंसिडेंट रिलेशन सेट कर देंगे और फिर ओके कर देना है और ओके। अब यहाँ पर इसके टेम्पररी एक्सिस ऑफ कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे इस लाइन को भी हम हाइड कर देते हैं। अब इस तरह से देखिए ये स्प्रिंग यहाँ पर सेट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर इसका animation अप्लाई करेंगे, क्योंकि अभी जो हमने जो स्प्रिंग का मेट इसका सेट किया है वो अभी वर्क नहीं करेगा। आप जब भी animation अप्लाई करेंगे तभी ये आपको अप डाउन होते दिखेगा। अभी हम इसका प्रॉपर पोजीशन सेट कर देते हैं और आपको जाना है मोशन स्टडी में। मोशन स्टडी में जाने के लिए आपको यहाँ पर अगर एक्टिवेट नहीं है तो आपको राइट क्लिक करना है, टूल बार में जाना है और यहाँ पर देखिए मोशन स्टडी मोशन मैनेजर यहाँ पे एक्टिवेट कर देना है। तो हम यहाँ पर इसे एक्टिवेट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे रोटेट जो मोटर है मोटर को सिलेक्ट करना है। मोटर को सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर इस वाले लाइन को सिलेक्ट करना है। अब इसकी पोजीशन कहाँ पर सेट करनी है वो देखिए, तो इसका डायरेक्शन इस तरफ है। अब इसके जो रोटेशन है वो देखिए 100 RPM है, तो हम यहाँ पर 100 ही रखते हैं, फिर ओके कर देते हैं। इसका टाइमिंग हम थोड़ा बढ़ा देते हैं 40 सेकंड। फिर यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट होने में ये थोड़ा टाइम लेगा तो हम वेट करेंगे।
तो देखिए इस तरह से ये हमने animation इसका सेट कर दिया है। अब हम प्ले करेंगे तो इस तरह से आपका कोई भी जॉब है या कोई भी शाफ्ट है उस पर नर्लिंग करना है तो आप इन दोनों के बीच में सेट करके इस तरह से एडजस्ट करके आप नर्लिंग कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर हमारा जो जॉ है जो नीचे वाला है उसे ही हमें अप डाउन करना है तो इसे आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिक्स कर देंगे तो ये फिक्स हो जाएगा और वर्किंग ये नीचे वाला करेगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही Solidworks tutorial और प्रोजेक्ट के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया प्रोजेक्ट लेकर। तब तक के लिए गुड बाय।